Hello everyone, hope you all are healthy. तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। It's about Allotropes Of Carbon, जो कि आपके Carbon and it's compound का सेकेंड पार्ट है। यहाँ पे अगर हम एलोट्रॉप्स के बारे में बात करेंगे तो बेसिकली एलोट्रॉप्स क्या होते हैं ना, एक ही एलिमेंट के वेरियस फॉर्म्स होते हैं एलोट्रॉप। इस चीज़ को अगर हम डिफाइन करेंगे तो यहाँ पे बोल सकते हैं these are structurally, these are structurally different forms of the same element. Okay, तो आपका यहाँ पे एलिमेंट सेम है, तो that means हमें पता है जब तक कोई एलिमेंट क्या नहीं करता है, मतलब केमिकली रिएक्ट करके दूसरे एलिमेंट के साथ कंपाउंड नहीं बनाता है, तब तक तो उसके जो केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं ना वो वैसे ही रहता है, रिटेन करके रखता है वो अपना प्रॉपर्टीज, वहाँ पे प्रॉपर्टीज में चेंज नहीं आता है। सो, यहाँ पे हम बोल सकते हैं जितने भी एलोट्रॉप्स आएंगे सबका केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगा, सेम रहेगा। तो यहाँ पे बोल सकते हैं all the allotropes have same chemical properties. ठीक है, तो जितने भी एलोट्रॉप्स आएंगे किसी भी एलिमेंट का तो वहाँ पे सबका जो केमिकल प्रॉपर्टीज होगा वो सेम होगा। But what's about the physical property? देखो यहाँ पे ये स्ट्रक्चरली डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, मतलब ऑब्वियसली यहाँ पे क्या हुआ है, जो डिफरेंट फॉर्म्स प्रोड्यूस हो रहा है because of the change in the arrangement of atoms. तो एटम्स के अरेंजमेंट में चेंज होने की वजह से यहाँ पे आपको डिफरेंट फॉर्म्स देखने के लिए मिल रहा है। सो ऑब्वियसली ये अफेक्ट करेगा आपके फिजिकल प्रॉपर्टीज को। तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, बट यहाँ पे बट डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज। ठीक है, तो एक एलोट्रॉप, एलोट्रॉप्स के अंदर जितने भी एलोट्रॉप्स होंगे किसी एलिमेंट का तो वहाँ पे सारे केमिकल प्रॉपर्टीज वो सेम रहेगा, बट यहाँ पे आपका फिजिकल प्रॉपर्टी जो है वो डिफरेंट रहेगा। तो ठीक है, तो हम यहाँ पे बात करेंगे Carbon के बारे में। अगर हम यहाँ पे Carbon के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब Carbon के एलोट्रॉप्स के बारे में बात करेंगे, तो नॉर्मली जो Carbon होता है ना वो आपका क्या होता है ना, जो वो क्रिस्टलाइन एंड अमोर्फस इन दोनों फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। एक होता है क्रिस्टलाइन फॉर्म और दूसरा होता है अमोर्फस। ओके, नेचर के बारे में बात करेंगे तो नेचर में बेसिकली आपको Carbon एक तो फ्री स्टेट में मिल जाएगा, दूसरा कंबाइंड स्टेट में मिलेगा। फ्री स्टेट में एज एन एलिमेंट और कंबाइंड फॉर्म में आपको पता है कंपाउंड, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, that is का Carbon का ही कंपाउंड है। हमारे फॉसिल फ्यूल्स वो सारे हाइड्रोकार्बन है, वो भी Carbon के। तो यहाँ पे हम बात करेंगे Carbon के। ओके, तो जो क्रिस्टलाइन है, मतलब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं प्योर Carbon के बारे में। तो प्योर जो Carbon होता है नॉर्मली, तो जब वो फ्री स्टेट में जो एग्जिस्ट करता है नेचर में, वो दो ही फॉर्म में होता है, एक होता है क्रिस्टलाइन, दूसरा होता है अमोर्फस। तो यहाँ पे क्रिस्टलाइन के अंदर पहला जो आएगा वो है हमारा Graphite.
तो Graphite पता है, पेंसिल का जो पेंसिल में Graphite का यूज होता है, ओके, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और इसमें और इसका यूज़ क्या होता है, हमारा जो इलेक्ट्रोड्स बनाने में यूज़ किया जाता है। Then second में है Diamond. तो Diamond ज्वेलरी में यूज होता है और जो कटिंग इंस्ट्रूमेंट्स होता है, मतलब जो स्ट्रॉन्ग ड्रिल्स होते हैं उन वो बनाने में भी Diamond का यूज होता है। और थर्ड जो कि कम्प्लीटली नया है, ओके, जिसके बारे में मे बी बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होगा, वो है Fullerenes। ओके, तो ये तीन जो है, this three are the crystalline form of the carbon. Okay, ये सारे प्योर Carbon है और हम बेसिकली इन्हीं तीनों के बारे में ही अभी पढ़ेंगे, ठीक है। अगर हम अमोर्फस के बारे में बात करेंगे, Carbon का जो अमोर्फस फॉर्म होता है, अमोर्फस you can say, यहाँ पे क्रिस्टलाइन के केस में हम बोल सकते हैं, यहाँ पे आपको एक रेगुलर ज्योमेट्रिक फॉर्म मिलेगा। मतलब ये जितने भी क्रिस्टलाइन होते हैं, ओके, कोई भी क्रिस्टलाइन बोल रहे हैं, मतलब यहाँ पे आपको रेगुलर ज्योमेट्री फॉर्म मिलेगा, ओके, मतलब शेप मिलेगा, रेगुलर ज्योमेट्री शेप। जबकि अमोर्फस जो होते हैं वो बेसिकली पाउडरी होते हैं। क्या होते हैं? पाउडरी नेचर के होते हैं, मतलब यहाँ पे आपका कोई रेगुलर ज्योमेट्री फॉर्म या शेप नहीं है, ठीक है। तो इसके अंदर अमोर्फस के अंदर कोक आ जाएगा जो कि पाउडरी है, ओके, और चारकोल भी आ जाएगा, then, अ, लैम्प ब्लैक भी आ जाएगा, जो ओके लैम्प ब्लैक, और यहाँ पे सूट भी आ जाएगा, ओके। ये Carbon के जो फाइन पार्टिकल्स, अनबर्न पार्टिकल्स होते हैं ना, सूट, ओके, तो ये सारे हमारे अमोर्फस है। तो इनके बारे में हमें नहीं पढ़ना है, हमें बेसिकली इन्हीं चीज़ों के बारे में पढ़ना है, क्रिस्टलाइन फॉर्म्स। यही तीन Allotropes है जो कि प्योर Carbon है, ओके, तो इन्हीं तीनों Allotropes के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे हमारे Graphite, ठीक है। तो Graphite, तो पहला चीज़ अगर Graphite को हम देखते हैं तो Graphite बेसिकली होता क्या है, Graphite इसका जो कलर है ना वो आपको मिल जाएगा ग्रेइश ब्लैक में। So this one is greyish black. तो ग्रेइश ब्लैक कलर का सब्सटेंस होता है Graphite और नेचर के अंदर मिलता है। और इवन आप क्या कर सकते हैं इस चीज़ को, अगर हम यहाँ पे क्या करेंगे, लाइक सैंड लेते हैं और कोक लेते हैं, ओके, सैंड एंड कोक, इन दोनों को, कोक जो है ये Carbon का ही फॉर्म है और ये जो सैंड है ना, this is silica, okay. Sand basically होता है क्या है, सिलिका, जिसके लिए हम यूज करते हैं S I O two, clear. इन दोनों को अगर क्या किया जाता है, इनको हाई टेम्परेचर में गर्म करना पड़ेगा। इस मिक्सचर को, इस मिक्सचर को क्या करना पड़ेगा, हाई टेम्परेचर में गर्म करना पड़ेगा। इसके लिए आप इलेक्ट्रिक फर्नेस का हमारा यहाँ पे ज़रूरत होगा। तो इलेक्ट्रिक फर्नेस के अंदर अगर हाई टेम्परेचर में इसे हीट किया जाएगा तो तब यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, यहाँ से ग्राफाइट मिल जाएगा। ओके, तो आर्टिफिशियली भी बनाया जा सकता है ग्राफाइट को और नेचर में भी ग्राफाइट अवेलेबल है। सो नाउ तो ये ग्राफाइट जो है this one is greyish black coloured ये सब्सटेंस है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट है इसमें हम देखेंगे क्या ना, ग्राफाइट बेसिकली क्या होता है, अगर हम इसको टच करेंगे ना तो दैट विल बी, ये सॉफ्ट होता है और सेकेंड थिंग ये स्लिपरी होता है, soft and slippery. Okay, so this one is soft and slippery to touch. देखो इसका रीज़न क्या है, सॉफ्ट, सॉफ्ट एंड स्लिपरी होता क्या है, पहले चीज़ हमें पता कैसे चलेगा ये सॉफ्ट एंड स्लिपरी है, तो उसके लिए देखते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे, यहाँ पे मैं बना देता हूँ, ओके, सो ये आपका पेंसिल है, तो सबने तो पेंसिल यूज़ किया है। ओके, तो अगर हम पेंसिल को अच्छे से देखेंगे तो पेंसिल में हमारा ग्राफाइट का यूज होता है। अभी ये यूज यहाँ पे क्यों होता है, देखो पेपर के ऊपर जब हम भी पेंसिल का जब यूज़ करते हैं ना, ये लेयर बाय लेयर निकलता है, जब भी लिखते हैं ना लेटर्स, ये लेयर बाय लेयर क्या होता है, रिलीज होता है। ओके, तो इससे पता चलता है जो ग्राफाइट है ना वो क्या है, स्लिपरी है और यहाँ पे मतलब यहाँ पे क्या है, सॉफ्ट है, हार्ड नहीं है। जबकि अगर हम यहाँ पे बात करेंगे Diamond के बारे में, तो Diamond का अगर मैं यूज़ करूँगा, Diamond कट करने के लिए यूज़ किया जाता है जो कि हार्ड है, और उसके कंट्रास्ट में यहाँ पे ग्राफाइट जो है वो सॉफ्ट है और ये लेयर बाय लेयर रिलीज होता है। सो दैट्स वाई यहाँ पे हम इसको क्या करते हैं, मतलब लेयर बाय लेयर निकलता है, इसलिए हम उसको लिखने में यूज़ करते हैं। और किसमें इसका यूज किसमें होता है ना, ये हम यूज एज लुब्रिकेंट, हम इसको क्या करते हैं, लुब्रिकेंट की तरह की यूज करते हैं। क्लियर, क्योंकि ये हमारा जो है ना, ये जो सब्सटेंस है, ये एक तो स्लिपरी है, तो स्लिपरी कोई चीज़ अगर स्लिपरी है तो उसको लुब्रिकेंट की तरह हम यूज कर सकते हैं। लुब्रिकेंट का काम क्या होता है, मतलब फ्रिक्शन को रिड्यूस करना लुब्रिकेंट का काम होता है। ठीक है, तो ये और एक चीज़ है, ये, ये इसको यूज करने का रीज़न है, ये हम, आपका नॉन वोलाटाइल है। ठीक है, ये क्या है, नॉन वोलाटाइल। तो आराम से इस लुब्रिकेंट को यूज़ कर सकते हैं जो हाई टेम्परेचर में, मतलब हाई टेम्परेचर भी झेल सकेगा। ठीक है, नॉर्मली जो हम यूज़ करते हैं ना जो लुब्रिकेंट्स, वो बेसिकली क्या होते हैं, एवापोरेट हो जाएंगे उनका, ओके, मतलब जो बेसिकली बॉइलिंग पॉइंट होता है वो कम होता है, बट ये नॉन वोलाटाइल सब्सटेंस है और इसका जो हमारा क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा होता है। ठीक है ना, अभी मैंने बताया ये जो सॉफ्ट है, सॉफ्ट समझने के लिए सॉफ्ट कैसे हुआ उसके अरेंजमेंट में, क्योंकि ये भी Carbon का फॉर्म है, ये भी आपका प्योर Carbon है, हमें पता कैसे चलेगा ये प्योर Carbon है। अगर इसको क्या किया जाएगा हाई टेम्परेचर में, मतलब आप इसको अगर स्ट्रॉन्ग हीट करोगे, ठीक है, सो ये स्ट्रॉन्ग हीट प्रोड्यूस अगर इसको दिया जाएगा देन उस केस में ऑन स्ट्रॉन्ग हीटिंग, ओके लिख लेता हूँ ऑन स्ट्रॉन्ग हीटिंग, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, ओनली Carbon dioxide ही मिलेगा, ओनली CO2 ही मिलेगा, कोई और सब्सटेंस नहीं मिलेगा। और यही चीज़ इंडिकेट करता है this one is pure Carbon, इसमें Carbon के अलावा और को-, कुछ भी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे अगर Carbon है तो ये सॉफ्ट हुआ कैसे, जबकि Diamond हार्ड है, तो उसके स्ट्रक्चर में जाते हैं। तो देखो अगर Carbon को हम मतलब यहाँ पे Carbon Carbon के बॉन्डिंग के बारे में देखेंगे तो नॉर्मली ये जो विजिबल ऐसे होता है, ओके, ये आपको हेक्सागोनल रिंग्स देखने के लिए मिलेगा, ओके। तो ये हेक्सागोनल रिंग्स है और ये हेक्सागोनल रिंग्स, ओके, तो यहाँ पे ये हेक्सागोनल रिंग है और यहाँ पे इसके नीचे मतलब ये क्या है, लाइक यहाँ पे बना देता हूँ और अच्छे अच्छे से, ओके, ये अनदर रिंग है, बना अलग कलर से बना लेता हूँ, ये आपका अनदर रिंग है, ठीक है। इसके नीचे सेम टू सेम वैसे ही बनाना है हमें, ओके, मैं यहाँ पे तो ठीक है हेक्सागोन्स, ओके। तो ये हेक्सागोनल रिंग्स बन कैसे रहे हैं, क्योंकि Graphite के केस में क्या होता है ना, ईच Carbon एटम मतलब हर एक Carbon एटम क्या होता है ना, यहाँ पे तीन ही Carbon एटम के साथ अटैच होता है, ओके, तीन Carbon एटम के साथ अटैच होता है। इसी वजह से यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, हेक्सागोनल रिंग्स मिलेगा। और बेसिकली ये जो Carbon एटम्स होते हैं वो लेयर बाय लेयर होते हैं, ओके, ये लेयर बाय लेयर होने के वजह से वो आराम से स्लीप हो जाते हैं, उनमें इतना मतलब स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग नहीं होता है, मतलब ये लेयर के बीच में, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये जो चीज़ स्ट्रक्चर है, मैं कंप्लीट करने के बाद स्क्रीन को रोटेट करके आपको दिखा दूंगा ना लिसन। तो यहाँ पे ये जो Carbon एटम है, this one is attached with this one, okay. तो वैसे ये नीचे वाले को नीचे वाले के साथ आपको कनेक्ट करना है और ऊपर वाले को ऊपर वाले के साथ, ओके। इसका ऊपर वाला Carbon एटम को आपको ऊपर वाले Carbon के एटम के साथ अटैच करना है। अगेन सेम थिंग करना है यहाँ पे, नीचे वाले को नीचे वाले के साथ, थोड़ा यहाँ पे ये यहाँ पे चला गया है, ठीक है, चलेगा, ऐसे एडजस्ट कर लेना डायग्राम, क्योंकि एट ए टाइम स्क्रीन नहीं देख पा रहा ना, तो वही प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। कॉपी में आपका आराम से हो जाएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं। तो ये हुआ, ये एक लेयर हुआ। सेकेंड यहाँ पे अगर देखेंगे तो ऑलरेडी ये Carbon एटम तो अटैच हो गया है, यहाँ पे उसके बीच में कनेक्शन है, तो इसका नीचे को हमें नीचे तक लेना है, ठीक है, और ऊपर वाले Carbon एटम को ऊपर वाले के साथ अटैच करना है।
अगेन यहाँ पे नीचे को नीचे तक लेना है और ऊपर वाले Carbon एटम को ऊपर वाले Carbon एटम के साथ अटैच करना है। ओके, ये मैं एक स्मॉल पोर्शन ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके, जैसे ये क्या होता है ना, एक्चुअली ये सारे जब एक छोटे से हम Carbon पार्टिकल को भी पकड़ेंगे ना, उनमें से बहुत सारे ऐसे मतलब तुम्हें बहुत सारे रिंग्स देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। ये बहुत ही स्मॉल पोर्शन है, अगर मैं इसको दिखाऊंगा, देखो स्क्रीन को रोटेट करता हूँ तो यहाँ पर, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा इस टाइप के हेक्सागोनल रिंग्स होता है लेयर बाय लेयर। यहाँ पे ये एक लेयर है और यहाँ पे ये, ये एक लेयर है और यहाँ पे एक अनदर लेयर है। तो इनके बीच में बहुत ही वीक फोर्स रहता है, okay, and that weak force is called van der Waals force. Okay, तो ये यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। ये जो लेयर बेसिकली क्या होते हैं ना, ये मतलब ये हेक्सागोनल रिंग है, ये आपका देखने के ये क्या है, हेक्सागोनल रिंग, सिक्स साइडेड है, ओके, हेक्सागोनल रिंग है, ठीक है। तो ये भी नीचे हेक्सागोनल रिंग आपको देखने के लिए मिल रहा है। ये जो कनेक्टेड होते हैं ना, they are held together by यहाँ पे किससे ना, वीक वैन डर वाल्स फोर्स। तो आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे weak van der Waals force. Okay okay, ये फोर्स वीक होने के वजह से क्या हो रहा है, आराम से ऊपर वाला लेयर क्या हो रहा है, नीचे वाले लेयर से निकल रहा है, या नीचे वाला लेयर ऊपर वाले लेयर से अलग हो रहा है। तो हमें कम फोर्स की जरूरत है। बस हम क्या कर रहे हैं, जैसे पेंसिल, अभी मैं जैसे ऐसे लिख रहा हूँ, ये तो डिजिटल है, पर नॉर्मली पेंसिल का सब यूज़ करता है, लेयर बाय लेयर क्या होता है, आराम से रिलीज हो जाता है, ठीक है। और ये फॉर्मेशन किसके वजह से हुआ, because of यहाँ पे हर एक Carbon कितने Carbon के साथ अटैच हो रहा है, तीन Carbon एटम के साथ अटैच हो रहा है, ठीक है। ये जो प्रोड्यूस हो रहा है because of यहाँ पे what, ईच Carbon एटम, हर एक Carbon एटम आपका कितने attach to three Carbon atom, तीन Carbon एटम्स के साथ अटैच हो रहा है, इसी वजह से ये स्ट्रक्चर आपको मिल रहा है, ठीक है। तो इसी वजह से आपको एक टू डायमेंशनल हेक्सागोनल स्ट्रक्चर मिल रहा है, ओके। तो ये आपका टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर है, देख सकते हो जो रिंग है ना, ये प्रोड्यूस कर रहा है, मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे बनना, ये प्रोड्यूस कर रहा है क्या, टू डायमेंशनल हेक्सागोनल स्ट्रक्चर, और रिंग भी यहाँ पे लिख सकते हो, ओके, लेयर बाय लेयर। तो आपको लेयर बाय लेयर मिलेगा और ये लेयर बाय लेयर होने के वजह से ये सॉफ्ट होता है, ओके।
जबकि हम Diamond के बारे में पढ़ेंगे, Diamond का स्ट्रक्चर कंप्लीटली अलग होता है, उसमें वही Carbon एटम्स होंगे बट यहाँ पे कंप्लीटली अलग होगा, ठीक है। तो ये आपका क्या है, ये Graphite का स्ट्रक्चर। अगर Graphite के हम टू टू डी स्ट्रक्चर देखेंगे तो हमें विजिबल कैसे होगा? सबको पता है जो रॉबर्ट हुक ने जब सेल डिस्कवर किया था, ओके, जो स्पेनिश ओक ट्री का उन्होंने बार्क लेके वहाँ पे डेड सेल को डिस्कवर किए थे, उस समय उन्होंने बताया था जो सेल होते हैं ना, हनी कम लाइक स्ट्रक्चर होते हैं ना, तो सेम टू वैसा ही कुछ यहाँ पे ये दिखाई देगा। ये हेक्सागोनल रिंग्स, ओके, ये टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर उसका है, हमने बना लिया, ओके, कुछ ऐसे दिखाई देते हैं, मतलब ऊपर हम देखेंगे अगर टू डी स्ट्रक्चर उसका, बाकी लेयर बाय लेयर अगर आएगा तो ऐसे दिखाई देगा आपको, ओके, Graphite का, ओके, आपका डायग्राम अगर एग्जाम में आ रहा है तो इस टाइप का ये करना है। ये two D structure of Graphite, ये क्या है, two D structure of, of Graphite, ठीक है। और इसके अलावा ये क्या है, Graphite को मैंने पहले स्टार्टिंग से बताया था, Graphite का जो यूज होता है एज एन इलेक्ट्रोड यूज करते हैं। अभी इसको क्यों यूज करते हैं इलेक्ट्रोड की तरह? ऑब्वियसली इलेक्ट्रोड में हम किस चीज़ को इलेक्ट्रोड में जिसमें इलेक्ट्रिक करंट पास हो सके, yes, that should be good conductor of electricity ना, वो इलेक्ट्रिक करंट का क्या होना चाहिए, गुड कंडक्टर होना चाहिए, उसमें इलेक्ट्रिक करंट आराम से फ्लो होना चाहिए। तो मतलब यहाँ पे इसका ये, ओके, तो हम यहाँ पे बता सकते हैं ये क्या है आपका good conductor, good conductor of electricity, ठीक है। ये good conductor, conductor of electricity क्यों हो रहा है, तो उसको समझने के लिए हमें पहले Carbon के वैलेंसी में जाना पड़ेगा। तो हमें पता है Carbon का वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, हमका चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ओके। बट यहाँ पे मैंने क्या बताया, हर एक Carbon कितने Carbon के साथ अटैच हो रहा है, यहाँ पे हर एक Carbon तीन Carbon एटम के साथ अटैच हो रहा है, मतलब इस टाइप का स्ट्रक्चर जो था हेक्सागोनल रिंग बना रहे थे, ओके। तो यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन यूज हो गए, ठीक है, बाकी एक आपका क्या हुआ, फ्री इलेक्ट्रॉन रह गया। तो यही फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट करवाता है। That makes Graphite good conductor of electricity, ठीक है। तो Graphite आपका गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है because of this free electron, okay. तो ये चीज़ है Graphite के बारे में। और यहाँ पे ये भी पूछ सकता है, यहाँ पे देख सकते हो जो Graphite है ना, यहाँ पे आपका क्या हो सकता है, लाइक, हम, अ, जैसे Graphite के पास, जैसे हमने क्या बत-, दिखाया यहाँ पे, इसके बीच में जो Carbon के Carbon के बीच में ये जो बॉन्ड बन रहा है ना, this one is what, Carbon और Carbon के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है, ओके, मैं भी शॉर्ट क्वेश्चन में ये भी पूछ सकता है ये क्या है, इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड लेंथ होता है बॉन्ड लेंथ ये कितना है, ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है। तो ये बॉन्ड लेंथ इनके बीच में कितना होता है, ये आपका कितना होता है 141.5 पिकोमीटर। क्लियर? ये पिकोमीटर क्या है? पिकोमीटर सबको पता होगा, लोअर क्लास में पढ़े होंगे। जब भी हम बात कर रहे थे एटम के रेडियस के बारे में तो उस रेडियस को हम पिकोमीटर में ले रहे थे। तो पिकोमीटर क्या है? बहुत ही छोटा यूनिट है लेंथ मेजर को करने का। So 1 picometre equal ten to the power minus twelve metre. ठीक है, अगर किसी को पता नहीं है तो इस चीज़ को याद रख लेना, 1 पिकोमीटर होता है ten to the power minus twelve metre. Okay, तो ये क्या है? ये बॉन्ड एंगल है ना। तो नेक्स्ट हम चलेंगे किसके बारे में, तो ये था हमारे किसके बारे में, Graphite के बारे में। तो नेक्स्ट हमारा जो एलोट्रॉप है वो है आपका Diamond. तो चलिए Diamond के बारे में बात करते हैं। ओके, Diamond. तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था, Graphite का जो कलर होता है वो क्या होता है, Graphite हमारा ग्रेइश ब्लैक होता है। वैसे Diamond का क्या होता है, Diamond नॉर्मली हमारा क्या होता है, कलरलेस होता है। ये एक कलरलेस क्रिस्टल है, ठीक है, कलरलेस ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल है, जिसके अंदर लाइट आराम से पास हो सकेगा। ओके, बट कुछ देखा होगा कुछ डायमंड्स कलरफुल भी होते हैं, और ये जो Diamond कलरफुल क्यों होते हैं, अगर क्वेश्चन यहाँ पे आएगा, जैसे हमने बताया Diamond नॉर्मली क्या होता है, कलरलेस ट्रांसपेरेंट होता है, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल होता है, but okay colourless and transparent, यहाँ पे एंड लगा लेता हूँ, कलरलेस एंड ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल होता है। बट कुछ डायमंड्स ऐसे देखेंगे, मतलब देखने के लिए मिलेगा जो कि कलरफुल होता है। तो वहाँ पे जो डिफरेंट कलर्स आते हैं ना, Diamond को डिफरेंट कलर्स मिलते हैं, ये किसके वजह से, तो different colours of the Diamond जो ये होता है किसके वजह से, यहाँ पे due to some metallic impurities. Okay, due to some metallic impurities, कुछ मेटालिक, मेटालिक इम्प्योरिटीज के वजह से ही उसमें क्या होता है, आपका कलर आ जाता है। ओके, वरना नॉर्मली जो Diamond होता है वो कलरलेस क्रिस्टल होता है, कलरलेस ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ अगर इम्प्योरिटीज, मेटालिक इम्प्योरिटीज आ जाते हैं तो उसका कलर चेंज हो जाता है। ओके, और एक चीज़ है Diamond में क्या है, देखा होगा Diamond के अंदर अगर लाइट पास होता है तो वो, मतलब लाइट के अंदर अगर Diamond आता है तो वो चमकता है। ओके, सो दैट मीन्स हम यहाँ पे लिख सकते हैं sparkles, okay, it sparkles under light. Okay, तो लाइट के अंडर ये क्या होता है, ये चमकता है। ओके, इसमें एक चमक है बहुत ही, मतलब ब्रिल, मतलब बहुत, अ, यू नो Diamond बहुत ही, मतलब अगर, अ, थोड़ा सा भी लाइट उसके अंदर पास होता है तो बहुत ज़ोर से वो चमक, मतलब बहुत ज़्यादा चमकता है। Okay, so that sparkles under light. और नेक्स्ट थिंग, जैसे हमने इसका पॉइंट हमने देखा था, ये क्या था, ये सॉफ्ट था। हाँ, और ओके, प्रिपरेशन के बारे में भी बता सकते हैं। यहाँ पे जो नेचुरल Diamond होते हैं वो बेसिकली साइज में बड़े होते हैं। जब हम आर्टिफिशियल Diamond के बारे में बात करेंगे, आर्टिफिशियल Diamond क्या होता है, छोटा साइज का होता है। बाकी दोनों में कुछ फ़र्क नहीं है, ठीक है। मतलब दोनों आर्टिफिशियल Diamond अगर बनाना चाहोगे तो जो प्योर Carbon को बहुत ही हाई प्रेशर में एंड हाई टेम्परेचर में, ओके, प्योर Carbon से क्या बनाया जाता है, प्योर Carbon लेना पड़ेगा और यहाँ पे आपका हाई प्रेशर एंड टेम्परेचर दोनों देना पड़ेगा, high pressure and high temperature. उस केस में अगर हम अप्लाई करते हैं तो उस केस में Carbon से क्या बन जाता है, तो वहाँ पे हमारा जो Diamond बन जाता है और जिसे हम बोलते हैं सिंथेटिक Diamond। ओके, तो ये आर्टिफिशियल Diamond है। देखो आर्टिफिशियल और डाय-, नेचुरल Diamond में उतना फ़र्क नहीं होता है, मैट सिर्फ साइज़ का फ़र्क होता है, वरना दोनों सेम ही होते हैं चीज़। ओके, जो नेचुरल डायमंड्स होता है वो नेचर में बना होता है और वो साइज़ में बड़ा होता है compare to synthetic Diamond। Okay, वरना दोनों में कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा प्रिप-, हम ओके बना सकते हैं। देन जो नेक्स्ट पॉइंट इसका था हमने, ओके यहाँ पे क्या लिखा था, ये soft and slippery to toss है। तो इसके कंट्रास्ट में Diamond हमारा क्या है, हार्ड है। ओके, Diamond क्या है, हार्ड है, ठीक है। तो ये बताने से पहले पहले मैं बता देता हूँ यहाँ पे, ओके वरना लिख लेता हूँ पहले। ओके, ये चीज़ तो Diamond बेसिकली क्या होता है, हार्ड होता है। तो you can say this one is the hardest natural known substance और known natural substance, hardest known natural substance. Okay, अब ये हार्डेस्ट सब्सटेंस हुआ कैसे, जैसे हमने उसका बताया वो स्लिपरी क्यों हुआ, क्योंकि वहाँ पे hexagonal rings layer by layer connected हो रहे हैं बाय वीक वैन डर वाल्स फोर्स। तो वैसा ही यहाँ पे हम इसके स्ट्रक्चर में आ जाते हैं। तो Diamond में जो Diamond का जो फॉर्मेशन होता है, बेसिकली Diamond के किसी भी क्रिस्टल को अगर हम देखेंगे, छोटा सा क्रिस्टल मैं Diamond का यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, यहाँ पे देख लो। ओके, सो तो ये सोच लो आपका Diamond का छोटा सा क्रिस्टल है, तो ये क्या कर रहा है, चमक रहा है यहाँ पे। ओके, तो एक्चुअल में ये जो स्मॉल क्रिस्टल है ना, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ स्मॉल क्रिस्टल, बहुत ही छोटा क्रिस्टल, इसको लेके आ जाओ एक मिनट।
ओके, तो ये आपका स्मॉल क्रिस्टल ऑफ Diamond है, बट एक्चुअली ये क्या है, ये स्मॉल जो छोटा वाला क्रिस्टल है ना, दिस वन इज व्हाट, ये है आपका gigantic molecule of Carbon atoms. मतलब आपको यहाँ पे Carbon एटम्स का एक बहुत बड़ा नेटवर्क मिलेगा देखने के लिए, ठीक है। हम तो यहाँ पे जो भी मैंने जैसे Graphite का ड्रॉ किया, ये बहुत ही छोटा वाला पोर्शन है, बहुत ही छोटा, ओके, बट एक्चुअल में अगर Diamond का छोटा भी टुकड़ा ले रहे हैं ना, स्मॉल क्रिस्टल ले रहे हैं, वो होता है एक gigantic molecule of Carbon atoms. वहाँ पे बहुत सारे Carbon एटम्स का एक नेटवर्क है वो, जैसे ओके। तो यहाँ पे आपको कैसे देखने के लिए मिलेगा, जैसे Carbon यहाँ पे देख, देखो Carbon यहाँ पे Carbon है, तो उसके साथ ये Carbon अटैच है, तो यहाँ पे ये Carbon एक अटैच है, यहाँ पे ये और यहाँ पे ये। तो उस केस में जैसे एक Carbon एटम तीन Carbon एटम के साथ अटैच था, यहाँ पे वैसा नहीं है, यहाँ पे एक Carbon चार Carbon एटम के साथ अटैच है, और ये चारों अगेन क्या होंगे, और तो यहाँ पे हो गए चार, क्योंकि Carbon का वैलेंसी क्या है, चार है, तो वो उसके पास ओके है, वो चार ओके फोर कोवैलेंट बॉन्ड बना सकता है, फोर सिंगल कोवैलेंट बॉन्ड बना सकता है। तो यहाँ पे वही चीज़ वो कर रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं इस Carbon को देखूंगा तो यहाँ पे आपको देख सकते हो, ये अगर Carbon के रस-, के पर्सपेक्टिव में बात करेंगे तो ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौ-, चौथा, ओके। तो इसे चार Carbon यहाँ पे Carbon के साथ ही अटैच है। अगर हम इन सबको कनेक्ट करेंगे ना, तो अगर मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ इन चारों Carbon एटम के, तो यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, एक टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर मिल रहा है। क्या मिल रहा है, tetrahedron structure. This one is called regular tetrahedron, okay. तो यहाँ पे रेगुलर टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर मिल रहा है। और यहाँ पे ये इस चीज़ को और अच्छे से कर लेते हैं, देखो यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ, ये ऐसा है। और यहाँ पे ईच कॉर्नर में, और बोल सकते हो आपके यहाँ पे क्या है, चार वर्टिसेस है देखने के लिए मिल रहा है। ओके, इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं ऐसे। तो यहाँ पे चार वर्टिसेस में चार Carbon एटम्स आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चारों वर्टिसेस में एक, दो, तीन, चार, so four Carbon atoms at four vertices of the tetrahedron, okay, at four vertices of the tetrahedron, okay. और यहाँ पे Carbon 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 देख सकते हो, यहाँ पे एक एंगल बन रहा है यहाँ पे, तो this angle is called what, bond angle. इस चीज को हम बोलते हैं बॉन्ड एंगल।
तो यहाँ पे Diamond के केस में जो बॉन्ड एंगल बनता है ना, वो आपका कितना है, वो है 109.5 डिग्री। वरना आप इसे इससे भी लिख सकते हैं, आपका क्या हो जाएगा ये 109.5 डिग्री, आपका क्या 109 डिग्री 30 मिनट, ओके 109 डिग्री 30 मिनट, ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, ठीक है। तो ये बॉन्ड एंगल है, मतलब Carbon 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 के बीच में क्या है जो एंगल है, ठीक है, Carbon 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 के बीच में जो एंगल है that one is called bond angle, ठीक है। और जो Carbon Carbon के बीच में, जैसे हमने पहले इसमें देखा था, क्या था वो, that is ये बॉन्ड लेंथ देख सकते हो, बॉन्ड लेंथ इसका लिखे थे Graphite का कितना था 141.5 पिकोमीटर। वैसे ही यहाँ पे आपको जो बॉन्ड लेंथ देखने के लिए मिलेगा वो कितना होगा, वो है आपका 154 पिकोमीटर, ठीक है। पिकोमीटर के बारे में तो पहले बता दिया था, ओके। तो ये है 154 पिकोमीटर, क्लियर, ओके। तो इसका स्ट्रक्चर हमने ये बनाया, ये एक बहुत छोटा पोर्शन है, आप आगे इसको कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि बेसिकली ये क्या होता है, इसी वजह से यहाँ पे आपका एक Carbon एटम, मतलब यहाँ पे ईच Carbon एटम क्या हो रहा है, चार Carbon एटम के साथ अटैच हो रहा है, क्लियर। मतलब यहाँ पे each Carbon atom attached with 4 Carbon atoms, हर एक Carbon एटम आपका चार Carbon एटम्स के साथ अटैच हो रहा है। इस वजह से यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, ये एक नेटवर्क बना रहे हैं, ओके। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा क्या, नेटवर्क ऑफ कोवैलेंट बॉन्ड्स। ये कोवैलेंट बॉन्ड है ना, ये सारे कोवैलेंट बॉन्ड, यहाँ पे अगेन आप Carbon कनेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो, ये फिर से तीन के साथ अटैच हो, मतलब यहाँ पे तीन और ये एक चार है, तो इससे ये चलता रहेगा। तो ये नेटवर्क ऑफ कोवैलेंट बॉन्ड्स देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे क्या मिल रहा है, नेटवर्क ऑफ कोवैलेंट बॉन्ड्स। और इसी वजह से ये एक क्या हो रहा है, ये थ्री, थ्री डायमेंशनल, क्योंकि ये जो टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर है ना, तो इसी स्ट्रक्चर की वजह से Carbon को क्या मिल रहा है, स्ट्रेंथ मिल रहा है, ठीक है। तो ये इसके वजह से आपको एक rigid three three dimensional structure मिल रहा है, okay, rigid three dimensional three D structure ये प्रोवाइड कर रहा है, क्लियर। और इसी वजह से ओके, तो इससे हमें पता चल रहा है Diamond कितना स्ट्रांग है। और ये भी को अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा, मतलब इसका यूज बताओ जिससे पता चलता है क्या आपका जो Diamond है वो hardest hardest known natural substance है, तो यहाँ पे लिख सकते हो आप इसको यूज किस में किया जाता है, इसको यूज किया जाता है यूज फॉर ओके किसमें आपका ओके यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ड्रिल्स बनाने के लिए, ओके, आपको अगर पावरफुल ड्रिल्स चाहिए तो उसमें Diamond को, मतलब Diamond का यूज करोगे तो देखा होगा बहुत सारे जो पावरफुल ड्रिल्स आते हैं उनमें डायमंड्स का यूज होता है। वरना जो ग्लास कटर होता है, Diamond ग्लास को भी कट कर सकता है। ओके, तो ग्लास कटर में भी हम Diamond का यूज करते हैं। क्लियर? तो ये था आपका किसके बारे में, ये था इट्स अबाउट ऑल द, मतलब हाँ, और कुछ पॉइंट्स रह गए ना यहाँ पे। तो हमारा जो यहाँ पे क्या था, हमने जैसे यहाँ पे ग्राफाइट्स के अंदर देखा था क्या, ये हो गया। नेक्स्ट आपका, हाँ, ये कंडक्टिविटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो ग्राफाइट था वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी था। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आ रहा है क्या Diamond हमारा गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है या नहीं। तो देखो Diamond का जो है, Diamond के केस में अगर हम बात करेंगे, हर एक एटम, Carbon एटम कितने, तीन Carbon एटम के साथ अटैच है। तो यहाँ पे कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, मतलब ये क्या हो रहा है, this one is the, this one does not conduct electric current. Okay, this, this one does not conduct electric current और इलेक्ट्रिसिटी। तो ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। क्यों? इसका रीजन है एब्सेंस ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा Carbon के केस में हमें पता है Carbon का वैलेंस ही फोर है। अगर एक Carbon हमारे चार Carbon के साथ अटैच हो रहा है, मतलब Carbon का यहाँ पे ये चार इलेक्ट्रॉन्स है, चारों इलेक्ट्रॉन्स यूज हो रहे हैं, चारों इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा है, तो यहाँ पे नो फ्री इलेक्ट्रॉन्स ना, तो इस केस में आपको क्या मिल रहा है, नो फ्री इलेक्ट्रॉन्स। जबकि ग्राफाइट के केस में क्या हो रहा था, ग्राफाइट के केस में एक फ्री इलेक्ट्रॉन्स रह रहा था, इसी वजह से वो इलेक्ट्रिक करंट कंडक्ट करवा रहा था। बट यहाँ पे आपको कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं मिल रहा है, जो कि इस चीज़ को बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बना रहा है, और you can say what, this one does not conduct electricity. ठीक है, अगर इसको हम जलाएँगे, ठीक है, <laughs> नॉर्मली जलाना, ओके, Diamond बहुत ही कॉस्टली होता है तो कोई जलाएगा तो नहीं, बट फिर भी अगर इसको जला रहे हो ना, स्ट्रॉन्ग हीटिंग कर रहे हो, ओके, सो ये क्या होगा, ये जलेगा। It burns on what, strong heating. अगर बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर आप यूज कर रहे हो, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में इसको गर्म कर रहे हो, तो उस केस में ये जलेगा। और ये जलने से क्या मिलेगा, ये प्रोड्यूस करे, इंटरेस्टिंगली यहाँ पे आपको सिर्फ गैस मिलेगा, और वो भी सी ओ टू ओनली। क्यों? क्योंकि ये प्योर Carbon ही, अगर प्योर Carbon का ना होता तो ऑब्वियसली और कुछ प्रोडक्ट्स बनते। ये सुनो, मतलब जब भी केमी यहाँ पे इस चीज़ को हम जलाएँगे ना Diamond को, ओके, तो वहाँ पे आपको ओनली Carbon डाइऑक्साइड मिलेगा। हाँ, इस केस में भी आप बता सकते थे, ग्राफाइट के केस में भी आपको, अगर ग्राफाइट का भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं, जो ग्राफाइट भी आपका क्या देगा, इसको भी क्या लिख सकते हो यहाँ पे, बर्न्स ऑन, ये भी स्ट्रॉन्ग हीट, मतलब हीट में ही जलेगा। यहाँ पे भी आपको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग हीटिंग अप्लाई करना पड़ेगा, बर्न्स ऑन स्ट्रॉन्ग हीटिंग। और यहाँ पे ये भी क्या करेगा, only produce only what, Carbon dioxide, produce only CO2।
Okay, produce carbon dioxide only. तो यहाँ पे भी सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा। ओके, ये ग्राफ इसका था, Graphite का था। ओके, तो सेम पॉइंट है दोनों में, इसको भी जलाओगे तो ये भी आपको Carbon डाइऑक्साइड देगा, क्योंकि ये भी प्योर Carbon ही है। क्लियर? तो ये था यहाँ पे। और अगर हम यहाँ पे बात करेंगे, उम, क्या है, जैसे मैंने यहाँ पे बताया आपको क्या है, यहाँ पे क्या था, और कुछ पॉइंट्स रह गया क्या? नहीं, ठीक है, मैंने तो बता दिया सारे पॉइंट्स यहाँ पे। ओके, जितने भी पॉसिबल हो रहे थे, ओके, तो बता दिया ना। नेक्स्ट थर्ड वन हमने क्या हेडिंग दिया था, थर्ड वन था हमारा फुलेरिन। ओके, तो देख सकते हो यहाँ पे थर्ड जो एलोट्रोप था that was fullerene. तो फुलेरिन्स के बारे में बात करते हैं, चलिए। ओके, इन्हीं तीन ही, तीन ही Allotropes के बारे में हमें पढ़ना है। ओके, इतना पढ़ोगे तो आपका खत्म होता है। ओके, ये कंप्लीट हो जाता है आपका इतने में। ओके, तो फुलेरिन्स। ओके, तो अगर हम फुलेरिन्स के बारे में बात करेंगे तो फुलेरिन्स बेसिकली ये क्या मिलेगा आपको, डिफरेंट शेप में मिलेगा। ठीक है, मतलब आपको यहाँ पे शेप ऑफ होलोस्फीयर में मिल सकता है, ठीक है, वरना आपको एलिप्सॉइड मिल सकता है। होलोस्फीयर पता है सबको, स्फेरिकल स्ट्रक्चर पता है। ओके, एलिप्सॉइड, एलिप्सॉइड स्ट्रक्चर अगर बताएंगे ना, एलिप्सॉइड कुछ ऐसा होता है, स्फीयर जैसा होता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैट होगा। ठीक है, तो ये आपका एलिप्सॉइड स्ट्रक्चर है। नाउ और किसे देख सक देखने के लिए मिलेगा, और हमें मिलेगा, और भी बहुत सारे ओके स्ट्रक्चर से मिलेगा, बट सबसे जो पॉपुलर वन हो है ना यहाँ पे आपको, तो famous one that one is spherical, जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे। Okay, spherical fullerene. Okay, this one is famous one. तो यहाँ पे स्फेरिकल फुलेरिन जो है, उस स्फेरिकल फुलेरिन को हम बोलते हैं यहाँ पे buckminsterfullerene, ठीक है, और इसे बॉकी बॉल भी बोल सकते हो, और बॉकी बॉल, ठीक है, this one is called buckminsterfullerene और बॉकी बॉल, जिसके बारे में ही हम पढ़ेंगे अभी। तो देखो पहला चीज़ है buckminsterfullerene. ओके, ये नाम तो नया है, ये नाम एक्चुअली आया कहाँ से? ओके, ये आया है एक ओके आर्किट मतलब एक आर्किटेक्ट के नाम से बना है। तो मतलब यहाँ पे you can write this one is comes name after architect कौन? बकमिंस्टर फुलर। ओके, तो जो आर्किटेक्ट है बकमिंस्टर फुलर, उनके नाम से आया। इन्होंने इसको डिस्कवर नहीं किए थे, ओके, ये एक साइंटिस्ट नहीं थे, ये एक आर्किटेक्ट थे। ओके, तो ये डिज़ाइन उन्होंने यूज किया था, जो बकमिंस्टर फुलर, फुलरिन हम बोलते हैं ना, फुलरिन का जो स्फेरिकल फुलरिन का स्ट्रक्चर जिसे Carbon C sixty बोला जाता है। ओके, तो उसका जो डिज़ाइन है इन्होंने अपना यूज किया था। ओके, मतलब अपने काम में इन्होंने यूज किया था और सेम टू सेम वही डिज़ाइन निकला, तो उनके नाम के मुताबिक ओके उस सी सिक्सटी को, मतलब यहाँ पे Carbon सिक्सटी, सिक्सटी एटम में, मतलब उसके अंदर सिक्सटी Carbon एटम्स वो कनेक्टेड है। ये आपका एक फुटबॉल शेप का स्ट्रक्चर है जिसका नाम दे दिया गया बकमिंस्टर फुलरिन इनके नाम से। ओके, तो यहाँ पे रीज़न भी लिख सकता हूँ, लिख देते हैं, क्योंकि यहाँ पे because he used the similar same, okay, वही वाला उन्होंने क्या किया था, डिज़ाइन यूज किया था अपने काम में। Okay, sorry, similar design in his work, clear. तो इसी वजह से, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, ओके, इन हिज वर्क, तो अपने काम पे वो वही डिज़ाइन यूज़ किया था और उनके नाम के मुताबिक यहाँ पे उस डिज़ाइन का, मतलब वो जो फुटबॉल शेप डिज़ाइन बना है ना, तो वो बकमिंस्टर फुलर के मुताबिक वो उसका नाम हो गया बकमिंस्टर फुलरिन। बट इसका अगर डिस्कवरर पूछा जाएगा, बकमिंस्टर जो फुलरिन है या जो सी सिक्सटी है, इसको डिस्कवर किसने किया था, you can say this is, this one is discovered by, okay, यहाँ पे तीन साइंटिस्ट का यहाँ पे रोल है, एक है आपके H W Kroto, okay, H W Kroto, और दूसरे जो है E Smalley, and third one is R F Kaul. Clear. तो इन्हीं तीनों को फुलरिन के डिस्कवर, मतलब डिस्कवरी के लिए इनको नोबेल प्राइज़ मिला था। ओके, अभी क्वेश्चन यहाँ पे आ रहा है फुलरिन उनको कैसे, ठीक है, नेचर में हमें Graphite मिलता है, Graphite, ओके, सबने तो Graphite देखा होगा, Diamond में भी नहीं देखे होंगे, कुछ देखे होंगे बट सबने तो नहीं देखा होगा रियल में Diamond, ओके, क्योंकि बहुत ही कॉस्टली होता है। क्या बक, ओके, तो ये क्वेश्चन दिमाग में आ रहा है, ये कैसे दिखाई देता है, इसके नाम तो पहले बार सुन रहे हो। ओके, तो ये कैसे दिखाई, एक्चुअली ये जो था ना, ये कहाँ पे मिला, ये आपका जो इंटरस्टेलर, ओके, इंटरस्टेलर, इंटरस्टेलर डस्ट में, ठीक है, ये जो इंटरस्टेलर आया कहाँ से, इंटरस्टेलर मतलब आपको बिटवीन स्टार्स, ओके, बिटवीन स्टार्स है इंटरस्टेलर, बिटवीन स्टार्स, स्टार्स के बीच में, ओके, इंटरस्टेलर डस्ट में ये मिला। एंड और कहाँ पे ना, कुछ Carbon के रॉक्स में, okay, and you can say some carbon rich rocks, अभी क्वेश्चन आ रहा है क्या इतने बड़े, जैसे हमें Graphite हम दे-, हमें दिखाई दे रहा है एंड Diamond भी तो दिखाई दे रहा है ना, बट प्रॉब्लम क्या ये भी वैसे मतलब बड़े साइज के होंगे? नहीं। देखो सबको पता है रदरफोर्ड ने जब गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट किया था उस केस में उन्होंने गोल्ड फॉइल का जो सीट यूज किया था वो था 1000 एटम थिकनेस, 1000 एटम थिकनेस वाला था। ओके, जबकि नॉर्मल जो पेपर आता है वो 1 मिलियन एटम थिकनेस का होता है। तो सोचो वो कितना पतला होगा, और ये तो सिर्फ 60 Carbon एटम्स का है, तो ये कैसे आपको नॉर्मली दिखाई देगा बताओ? दिखाई नहीं देगा ना, बहुत ही छोटा है। ओके, तो हम स्ट्रक्चर बना रहे हैं इतने बड़े, बट ये इतने दिखा, ये ऐसे दिखाई नहीं देंगे। ओके, तो इसका जो शेप के बारे में अगर हम बात करेंगे, इसका जो शेप है ये फुटबॉल जैसा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं this one looks like football. तो ये एग्जैक्टली फुटबॉल जैसा ही दिखाई देता है। तो इस चीज़ को अगर हम इसका डायग्राम बनाएंगे तो कैसे होगा, यहाँ पे आपको पेंटागॉन्स देखने के लिए मिलेगा और हेक्सागोन, मतलब हेक्सागोनल पैनल देखने के लिए मिलेगा और पेंटागोनल। थोड़ा और नीचे कर लेता हूँ वरना कंप्लीट नहीं होगा क्योंकि ओके, तो यहाँ पे ये देख सकते हो मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हर एक कॉर्नर में Carbon है, मैं ऐसे लाइन खींच रहा हूँ, आप यहाँ पे Carbon भी लिख सकते हो। ठीक है, तो ये आपका पेंटागोन है और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हेक्सागोन भी अटैच हो जाएगा, तो इससे हेक्सागोन मतलब hexagonal panel and pentagonal panel, तो इससे देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो ये चीज़ है, ऐसा कुछ ऐसा है। ओके, तो आप इसको प्रैक्टिस कर लेना अच्छे से थोड़ा। ओके, नाउ यहाँ पे आ गया ऐसे, ये कंप्लीट हुआ, ये हुआ, इससे आएगा। ओके, दिस वन लाइक, तो इसको फुटबॉल जैसा से बना देते हैं, साइड में कर्व कर लेते हैं ना, ये कंटिन्यू होगा। ओके, ऐसे आपको इसको कंटिन्यू करना है, तो आपको हेक्सागोनल एंड पेंटागोनल पैनल दोनों ही बनाना है। ओके, तो यहाँ पे आपको ओके, तो ये जो हेक्सागोनल और पेंटागोनल बन रहा है ना, तो यहाँ पे आपको डबल बॉन्ड देखने के लिए मिलेगा और सिंगल बॉन्ड देखने के लिए मिलेगा। डबल कोवेलेंट बॉन्ड कब प्रोड्यूस, मतलब कब बनेगा, जब दो इलेक्ट्रॉन वो शेयर करेंगे। ठीक है, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे सिंगल हो गया ये वाला, और यहाँ पे डबल बॉन्ड इसका हुआ। तो देखो एक्चुअली ये डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड कैसे आ रहे हैं, यहाँ पे Carbon है, हर एक कॉर्नर में आपको क्या मिलेगा, Carbon देखने के लिए मिलेगा। ऐसे 60 Carbon होंगे, कितने टोटल यहाँ पे अगर आप बनाएंगे ना कम्प्लीटली, तो ये हेक्सागोनल जो पैनल है, हेक्सागोनल पैनल से वो यहाँ पे टोटल 20 हेक्सागोनल पैनल से, जबकि पेंटागोनल पैनल्स वो मिलेगा ट्वेल्व, ठीक है। तो हर एक पैनल जो यहाँ पे देख रहे हो इसके कॉर्नर में Carbon एटम है, उसके कॉर्नर में क्या है, Carbon एटम। तो Carbon का वैलेंसी फोर है, यहाँ पे एक दो तीन चार, मतलब इसे ध्यान रखना Carbon के चारों तरफ मतलब चार होना चाहिए लाइन, अगर डबल बॉन्ड कहीं पे हो रहा है तो बाकी दो होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब टोटल चार। तो उसी की वजह से यहाँ पे आपको both single bond and double covalent bond, this one is single जो कि आगे पढ़ेंगे इसके बारे में, and this one is double covalent bond. Okay, दोनों देखने के लिए मिलेगा। ये एक फुटबॉल जैसा शेप है, इसको कंप्लीट कर सकते हो, आगे कंटिन्यू कर सकते हो, बना सकते हो। यहाँ पे, यहाँ पे ये से बनेगा, चलेगा। ओके, this one, यहाँ पे हेक्सागोनल रिंग बनेगा और यहाँ पे अगेन डबल बॉन्ड बनेगा। ओके, ऐसे ही इसको कंटिन्यू कर सकते हो। क्लियर? तो ये था किसका स्ट्रक्चर, ये था हमारा buckminsterfullerene, वरना इसको बॉकी बॉल भी बोल सकते हो, वरना सी सिक्सटी, क्योंकि साठ Carbon होते हैं और हर एक Carbon आपके ईच क्या होगा, ईच कॉर्नर में मिल जाएगा। ये जो पैनल्स है हेक्सागोनल एंड पेंटागोनल पैनल्स में आपको Carbon मिल जाएंगे। ओके, तो नेक्स्ट चीज, जैसे Graphite सॉफ्ट था, Diamond हार्ड था। ओके, Diamond हार्ड नहीं, हार्डेस्ट था, हार्डेस्ट सब्सटेंस। ओके, क्या ये सॉफ्ट है? देखो यहाँ पे ये है नाइदर हार्ड नॉर सॉफ्ट, ना ही ज़्यादा हार्ड है, नाइदर हार्ड नॉर सॉफ्ट, ये दोनों के बीच में आ रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे इसको जलाएंगे तो इसके साथ क्या होगा, तो इसको अगर भी जलाएंगे ना तो ये भी वही करेगा, ये भी Carbon डाइऑक्साइड ही प्रोड्यूस करेगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं burns to produce C O two only. Clear? तो इससे पता चल रहा है, यहाँ पे इनके प्रोडक्ट से पता चल रहा है, क्योंकि जला रहे हैं means that one is reacting with atmospheric oxygen, तो यहाँ पे ऑक्सीजन आ गया, बाकी Carbon तो वो खुद ही है, तो यहाँ पे Carbon डाइऑक्साइड मिला, वरना कुछ और मिलता ना अगर ये Carbon ही नहीं होता। ओके, यहाँ पे और एक चीज़ है, देखो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड दोनों आ रहे, तो यहाँ पे Carbon Carbon के बीच में जो बॉन्ड डिस्टेंस होगा ना, मतलब बॉन्ड लेंथ होगा, तो वो मतलब यहाँ पे क्या मिलेगा, मतलब ये डिस्टेंसेस आपको 143.5 पिकोमीटर एंड 138.3 पिकोमीटर मिलेगा, ठीक है, मतलब डिस्टेंसेस Carbon Carbon के बीच में। क्लियर? क्योंकि यहाँ पे दो अलग टाइप के पैनल्स, वहाँ पे हेक्सागोनल रिंग्स थे, बट यहाँ पे दो अलग टाइप के पैनल आपको मिल रहा है, एक हेक्सागोनल पैनल, यहाँ पे ये पेंटागोनल है, जबकि ये वाला हेक्सागोनल पैनल है, ठीक है। इसको कंप्लीट सर्कल बना, मतलब कंप्लीट बनाओगे एकदम एग्जैक्टली एक फुटबॉल जैसा ही दिखाई देगा। और यहाँ पे हर एक कॉर्नर में आपको क्या करना है, Carbon लिखना है, Carbon बनाना है, ठीक है। तो इससे होता है। क्लियर? तो चलिए आज क्लास, ओके, आज का क्लास इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे।